राजस्थान में चाहे उपचुनाव हो रहे हों, लेकिन माहौल ऐसा है कि विधानसभा के मुख्य चुनाव हो रहे हैं। सात सीटों पर हो रहे इन उपचुनावों में दोनों ही पार्टियों की साख दांव पर लगी है, क्योंकि बीजेपी को सत्ता में आए अभी एक साल का समय हुआ है और उनके सामने इन सातों सीटों पर जीत हासिल करना एक बड़ी चुनौती रहेगी, क्योंकि बहुमत हासिल करने के बाद उपचुनावों में बीजेपी को यह विश्वास है कि जनता एक बार फिर से उन पर विश्वास जताएगी। तो वहीं Congress पिछले एक साल में भाजपा के द्वारा किए गए कार्य यानी कि उनकी प्रगति रिपोर्ट को लेकर इन सातों विधानसभा सीटों पर प्रचार करती हुई नजर आई। बीजेपी ने छह सीटों पर जहां अपने पत्ते खोले हैं, तो Congress ने सभी सात सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। पीसीसी चीफ govindsinghdotasara ने दो दिन पहले कहा था कि राजस्थान में Congress किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं करने जा रही है और सातों सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारेंगे। हालांकि hanumanbeniwal ने बीती रात तक इंतजार किया कि दिल्ली से कोई मैसेज तो आ जाए, गठबंधन पर मोहर तो लग जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। देर रात Congress ने अपनी लिस्ट जारी कर दी है। आपको बता दें कि सबसे महत्वपूर्ण जो सीट है खींवसर की, इस खींवसर की सीट में जो रतन चौधरी हैं, डॉक्टर रतन चौधरी सवाई सिंह की पत्नी हैं, उन पर Congress ने भरोसा जताया है, तो उनके सामने रेवत राम डांगा मौजूद हैं बीजेपी के। लेकिन अब ये सीट काफी रोमांचक बनेगी, क्योंकि यहां से विधायक रहे hanumanbeniwal ने लोकसभा का गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की। ऐसे में सात सीटों में सबसे ज्यादा जो टफ सीट मानी जा रही है वह है खींवसर की सीट। दौसा की सीट पर अगर बात की जाए तो डीसी बैरवा पर Congress ने भरोसा जताया है, जो मुरारी लाल मीणा के बेहद करीबी हैं। मुरारी लाल मीणा के कहने पर ही यहां से Congress ने डीसी बैरवा को टिकट दिया है। साथ ही मुरारी लाल मीणा को ही इस सीट पर जीत की जिम्मेदारी भी सौंपी है। तो वहीं दौसा से बीजेपी के प्रत्याशी हैं जगमोहन मीणा, किरोड़ी लाल मीणा के भाई। देखिए, सरकार बनने के बाद किरोड़ी लाल मीणा को मंत्री पद तो मिला, लेकिन वो उससे कभी खुश नजर नहीं आए। इस्तीफों का दौर चलता रहा, मान मनुआर का दौर भी चलता रहा और आखिरकार जो congress की भाषा में कहें कि किरोड़ी लाल मीणा की भवानी जागी, लेकिन उनके भाई को टिकट मिलने के बाद, यानी कि दौसा की सीट का मुकाबला भी बेहद रोमांचक हो सकता है। तीसरी सीट की बात करते हैं झुंझुनू। झुंझुनू से congress ने अमित ओला को प्रत्याशी बनाया है। आपको बता दें कि ये ओला परिवार का वर्चस्व इस सीट से रहा है। ब्रजेंद्र ओला, जिनको सांसद का चुनाव लड़वाया और उन्होंने जीत हासिल की, उसके बाद ये सीट खाली हुई थी और अब यहाँ पर जो चार बार के विधायक हैं ब्रजेंद्र ओला, उसके बाद उनके पुत्र को यहाँ से टिकट दिया गया है। तो वहीं बीजेपी ने झुंझुनू से राजेंद्र बामू पर भरोसा जताया है। सलूंबर की अगर बात की जाए तो congress ने रेशमा मीणा पर दाव खेला है और बीजेपी ने शांता देवी मीणा। शांता देवी मीणा जो दिवंगत विधायक हैं, उनकी पत्नी है, तो ऐसे में सलूंबर की सीट को सिंपैथी के वोट वाली सीट माना जा रहा है, लेकिन congress यहाँ पर भी हल्के में दाव खेलती हुई नजर नहीं आ रही है। इसके साथ ही अगर बात की जाए देवली उनियारा, congress ने केसी मीणा को यहाँ से टिकट दिया है। आपको बता दें कि हरीश मीणा के दबाव में ये टिकट था और मीणा गुजर बहुल की जो congress की सीट है उसमें कस्तूर चंद मीणा को टिकट देकर इस सीट को साधने का प्रयास किया गया है। इसके साथ ही राजेंद्र गुजर बीजेपी के प्रत्याशी यहाँ से हैं, जो बीजेपी से चुनाव लड़ते हुए नजर आएँगे। तो वहीं रामगढ़ से congress ने आर्यन जुबेर को टिकट दिया है। हालाँकि बीती रात को यह फैसला हुआ है, लेकिन दो दिन से ही रामगढ़ में बड़े-बड़े होर्डिंग बैनर लग गए थे आर्यन जुबेर को टिकट मिलने की बधाई के। तो वो साफ था कि यहाँ से आर्यन जुबेर को ही टिकट मिलेगा। तो वहीं बीजेपी ने सुखवंत सिंह पर रामगढ़ की सीट से भरोसा जताया है। चौरासी की अगर बात की जाए तो चौरासी से congress ने महेश रौत को टिकट दिया है और चौरासी से ही अगर बात की जाए तो चौरासी से राजकुमार रौत ने अपने जो प्रत्याशी हैं जितेश कटारा, उन पर भरोसा जताया है। ऐसे में देखना यह होगा कि ये त्रिकोणीय मुकाबला कैसे बनता है, क्योंकि बीजेपी ने अभी तक यहाँ से अपने उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है। ऐसे में उपचुनाव में सात सीटों पर congress अपना जो तस्वीर है वह साफ कर चुकी है, तो बीजेपी की चौरासी सीट से उम्मीदवार का इंतजार है। अब बात कर लेते हैं मुकाबला कैसे कड़ा होगा। मुकाबला कड़ा होगा राजकुमार रौत की BAAP पार्टी और RLP के hanumanbeniwal से। hanumanbeniwal ने इंतजार किया, लेकिन अब hanumanbeniwal कितनी सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारते हैं यह भी देखने वाली बात होगी। तो अब सात सीटों पर ये जो महासंग्राम शुरू हुआ है, उस महासंग्राम में दोनों ही प्रमुख पार्टियों के साथ BAAP और RLP भी कंधे से कंधा मिलाकर दोनों पार्टियों को चुनौती देती हुई नजर आएगी। लेकिन देखते हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है, क्योंकि ये राजनीति का ऊंट है, अंतिम क्षणों तक पता नहीं रहता किस करवट बैठेगा। आप देखते रहिए TheNagariMedia, मैं हूं ललित वर्मा।